अगर कोई एक चीज अच्छी हुई है ना तो वह यही है कि सोनी ने अपना प्लेस्टेशन फाइव रिवील कर दिया उसका डिजाइन हमें देखने को मिल गया मतलब कुछ भी बाद करने से पहले है सबसे पहले यह देखोया क्या डिजाइन है तो मुझे याद है कि मैंने तुम्हों को वादा किया था कि मैं दो तीन दिनों में वीडियो डाल दिया करूंगा एंड उस वीडियो के बाद लगभग एक महीना हो चुका है और मैंने कुछ भी नहीं डाला था तो उसके लिए आप सौरी तुम लोग देख सकते हो हमारा नेय आप ठीक है तो अब कुछ वीडियो तक इसी सेटप में रहने वाले यह तो यार ठीक है तो लोग ने फोटो देख लिए ट्रेलर भी देख लिए होगा एमीन मैंने भी देख लिया है ठीक है और अगर सच बात बनूं कि सच बात एक दम बोलना चाहता हूं यह बहुत मस्त ह बहुत मस्त ठीक है मतलब लिटरली जब देखा था न इसको मतलब लगा भाई क्या फ्यूचरिस्टिक डिजाइन है ठीक है और भाई जब मैंने पूरा शो देखा ठीक है जो पूरा शो हुआ वो पूरा शो मैंने देखा मतलब लगा था जैसे बड़े बड़े यूट्यूबर्स नहीं करते कि सबसे पहले अपना पहले चैनल का करेंगे उसके बाद चैनल की ब्रेंड अमबैस्डिंग करेंगे उसके बाद पूरा काम करेंगे उस पे फिर बीच में अपने स्पॉंसर्स को लाएंगे उसके बाद main point दिखाएंगे ठीक है तो I think जो event हुआ था Sony का वो भी कुछ इसी तरीके का था ठीक है क्योंकि सबसे पहले start में उन्होंने बताया सब कुछ की हाँ हमने यह किया वो किया हमारे PlayStation 5 के लिए इस map को यह मिलेगा वो मिलेगा ठीक है वो इतने वह 4K में इतना अच्छा देगा ठीक है 60fps ले जाएगा 120Hz लेके जाएगा मतलब भाई ठीक है पूरे अच्छे से बताया उसके बाद गेम्स की सुरुआत हुई ठीक है गेम्स है और कुछ गेम्स थी जो महा अजीव लग रही थी मतलब देखने में लग नहीं थी कि सच में प्लेस्टेशन 5 की आहीं इवन्ट देखना है या फिर कुछ नॉर्मल सा कोई सस्ता सा लाप्टाप कंप्यूटर का इवन्ट देख रहे हैं मतलब नहीं समझाया मैं किसी को भी हेट नहीं करता है ठीक है तो सबसे पहली बात यार ठीक है बात हमुटे बहुत सारी गेम दिखाएगया उसके बाद याराये मस्त वाले घंच है बहुत ही मस्त वाले ठीक है spider-man miles morales ठीक है horizon उसके बाद residence evil 8 village मतलब बहुत मस्त बहुत ही मस्त आ है ठीक है प्लेस्टेशन 5 आता है उसके बाद ठीक है मतलब पूरा फिर डार हो गया scene and उसके बाद लगा कि अब किये क्या है रगता है प्लेस्टेशन 5 नहीं दिखना है इवेंट में भी and उसके बाद परता खुलता है मतलब वह ब्लैक कलर की जो पूरा थीम बना था वह थीर देरे ला ब्लूरेस्टेशन 5 नहीं न एक प्लेस्टेशन फाइट नहीं दो दो प्लेस्टेशन 5 दिख़ रहा है दो अलग अलग पहला हमारा ब्लूरेड इस्क वाला जो standard प्लेस्टेशन 5 ता आझ दूसरा हमים है दिखा digital edition मतलब अब यहाँ पे मैं छोड़े सी बात किलियर कर देता हूँ जो blu-ray edition है उसमें disk डलेगी cds जो होती है blu-ray cds होंगी blu-ray disc वो आप उसमें डाल सकते हैं उनसे आपकी games चलेगी बट जो digital edition होगा उसमें आप disk नहीं डाल सकते हैं इसमें डिस्क्राइब नहीं होगी आपकी उसके लिए आपको यार क्या होगा उसमें आपको साथी games ऑनलाइन डानलोड करनी पड़ेंगी डानलोड करनी पड़ेंगी वो भी इंटरनेट से इंडिया में इंटरनेट मतलब अगर तुम बड़ी cities को छोड़ो तो उतना अच्छा नहीं आता हर जग है ठीक है इसके बार में अगर वीडियो किसी और वीडियो में बात कर ली जाएगी डिजिटल और ब्लूरे के बारे में बट अब यह दो है और इन दोनों में भी और दो होंगे दो और एडिशन्स होंगे वह होंगे पहला स्टोरेज का दोनों स्टोरेज में डिवाइड होंगे पहला होगा यह थिंग 825 GB का SSD होगी वह और डूसरा यह थिंग 1.5 यह 1.6 यह 1.6 टेरवाइट का होगा थीका तो यह बहुत इ मस्ता थीका धिकने में तो कि यह 1. ठीका ह। यह दोनों दिखे तो मुझए कर दे के यह दोनुम स्थ हो यह तोनीक है उसके बाद इसके बाद भाई हुआ थमाल उसके बाद हमें निके हमारे dual sense controllers ठीक है उसके बाद आये मतलब HD camera आ गया उसके बाद headphones दिखाया गया फिर उसके साथ ही साथ वो controller के charging के लिए भी दिखाया गया और फिर media remote यानि remote भी दिखाया गया remote controller और उसके बाद यह सब एक लाइन में आते हैं और यह देखो फोटो थीक है और वहां लिखाये playstation 5 और उसके बाद खतम हो गया वो जो clip थी वो खतम होई और हमारे सामने आगया playstation 5 ठीक है अब देखो price क्या होने वाला है ठीक है अब हम देखें तो price reveal नहीं किया गया है ठीक है price नहीं reveal किया गया लेकिन अगर मेरी मानो तो मुझे लगता है कि 500 to 500 to 600 डॉलर्स या 500 से 600 डॉलर्स के बीच में I think होगा price मुझे ऐसा लग रहा है dollars में ठीक है and उसके बाद इंडिया में आते आते जो उनमें taxes वगेरा लगें ठीक है मुझे लग रहे ठीक है कास मेरा opinion गलत हो जाए and यह 500 डॉलर्स से नीचे का आ जाए क्योंकि कुछ reports ऐसी भी कह दिए कि 500 डॉलर्स से नीचे आएगा बट हम लोग क्योंने एक safe side लेके चलते हैं ठीक है तो यार इसमें जो दोनोई additions होगे इनमें जो digital होगा उसका price of course थोड़ा कम होगा तो इस पर अच्छे बात कर ली जाएगी ठीक है ब्लू हो जाए ठीक है ब्लू हो जाए बहुत मस्त है ठीक है मतलब सच में यार बहुत ही मस्त लगा ये पूरा इवेंट और अब यार मुझे आप लोग कमेंट्स में बताओ कि कौन-कौन लेगा PlayStation 5 फर्स डे पर या फिर कम से कम विदिन आ मन्त एक महीने के अंदर-दर कौ कर दो पहले तो या मैं लूंगा मैं पक्का लूंगा तो बस यही थी यार वीडियो आज वीडियो थोड़ी छोटी बनाई गई है तो बस देखते रहो यार मेरे चैनल को अगर आप लोग को वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कर दो और कमेंट्स में लिखो कि क्या लोग या नहीं लोगे या फिर तुम्हें कौन सा अच्छा लगा इस वीडियो में पार्ट वो बताओ प्लस अगर फर्स टाइम आ रहे हो चैनल पर फर्स टाइम तो एक रेड कलर कर सब्सक्राइब का बतन तीक है लाल लाल रंका उसे दबागो एंड उसके बाद एक घंटी आई जोडिफिकेशन ठीक है तो डाट सेथ गाइस बहुत मस्त था ठीक है इवेंट बहुत मस्त था एंड उसके साथ कई सारी गेम्स भी आई है ठीक है बहुत मलता रहे है उन सब पर अलग सिर्व बात करेंगे तो ठीक है गाइस बाइब पाइसायों